भारी बारिश के कारण सोयाबीन की फसल हुई खराब। जी हाँ, बारिश के कारण इस बार सोयाबीन की फसल चौपट हो गई है। कहीं खेत में पानी भर जाने से तो कहीं बारिश अधिक होने से अधिकतर क्षेत्रों में फसल खेतों में ही गल गई है। जो बची कुची फसल है वह भी पककर तैयार होने से अभी करीब एक डेढ़ माह का समय शेष बचा है। ऐसे में सोयाबीन के दाम बढ़ने की बजाय घटने से किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें नजर आ रही हैं। जिस हिसाब से फसल का उत्पादन प्रभावित होता नजर आ रहा है, उससे तो सोयाबीन की फसल के दाम बढ़ने थे, लेकिन उल्टे सोयाबीन के दाम बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल तक गिर चुके हैं। वहीं दालों में भी गिरावट दर्ज की गई है। सोयाबीन की फसल अभी खेत में है और मंडी में इसके घटते दाम किसानों में चिंता पैदा करने लगे हैं। विदिशा की अनाज मंडी में जुलाई महीने में सोयाबीन के दाम ऊंचे में छह हजार छह सौ पैंसठ रुपये प्रति क्विंटल तक बिके थे, लेकिन जुलाई अंत तक अधिकतम दाम 6000 के आसपास आकर सिमट गया और अब अगस्त माह की शुरुआत से ही सोयाबीन के दाम करीब बावन सौ से तिरपन सौ रुपये तक रुके हुए थे और अभी सितंबर महीने में भी दाम वहीं पर दिखाई दे रहे हैं। वहीं सोयाबीन को न्यूनतम दाम अठतीस सौ तो ऊपर में छियालीस सौ रुपये तक अभी बाजार दिखाई दे रहा है। अनाज व्यापारियों के मुताबिक सोयाबीन के दाम में करीब ऊपरी स्तरों से बारह सौ रुपये की गिरावट आ चुकी है। फिर भी मंडी में सोयाबीन के जो दाम मिल रहे हैं वो समर्थन मूल्य से अधिक है और आगामी समय में दाम बढ़ने की संभावना फिलहाल दिखाई नहीं दे रही। इधर दाम में कमी से किसानों के अंदर चिंता बढ़ गई है। किसानों का कहना है कि अतिवृष्टि और बाढ़ से सोयाबीन फसल को काफी नुकसान हुआ है। तेल व्यवसाय में सोयाबीन की उपलब्धता बढ़ने और सोयाबीन खली और तेल में मंदी आने से सोयाबीन के दाम में फिलहाल गिरावट देखने को मिल रही है। Bureau report, market times TV.